Hero Splendor plus Xtec और TVS Radeon जो 2022 में आई है डिजिटल मीटर वाली में से कौन सी Bike आपको खरीदनी चाहिए, मैं आपको इस वीडियो में इन दोनों बाइकों को कंपेयर करके पूरी जानकारी देने वाला हूं। बस बने रहें हमारी इस वीडियो के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप अपने इस चैनल को Rahul versus Mintu bike channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबाएं। मैं आपको पहले ही बता दूं, इन दोनों बाइकों की जैसे टेस्ट राइड की फुल रिव्यू की वीडियो हमारे दूसरे channel bike point by Mintu and Rahul पर उपलब्ध है, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। यहां पर हम इनको सिर्फ कंपेयर करेंगे। सबसे पहले हम इनके प्राइस को कंपेयर करेंगे। अगर आप TVS Radeon digital meter के साथ पूरा एसेसरीज लगवा के लेते हैं तो लगभग 92,000 या 93,000 तक ये मिलेगी और splendor plus xtec ये भी आपको 92 से 93,000 तक मिलेगी, मतलब कि 92 से 93,000 रुपये के बीच में दोनों ही बाइकें आपको मिल जाएंगी। अब यहाँ पर TVS Radeon 110 CC की Bike है और वो 100 सीसी की Bike है। अब यहाँ पर अगर हम सबसे पहले इनके फीचर्स को कंपेयर करें तो वैसे भी ये 100 सीसी की बाइकें हैं, बहुत ज़्यादा फीचर्स की आप उम्मीद भी नहीं कर सकते हैं। लेकिन जैसे फ्रंट में कंपेयर करें तो आपको जैसे हेलोजन बल्ब और LED DRL दोनों ही बाइकों में मिल जाते हैं। लेकिन जो LED DRL है वो ज़्यादा काम वाली है TVS Radeon में, क्योंकि इसमें जब आप स्टार्ट करेंगे तभी वो जलेगा, तो वो उसका कोई बहुत ज़्यादा काम नहीं है स्प्लेंडर वाली का। लेकिन दोनों में आपको मिल जाते हैं, लेकिन ज़्यादा आपको अच्छी लाइट उसमें मिलेगी TVS Radeon में। अब मीटर को हम कंपेयर करते हैं तो दोनों में ही फुली डिजिटल मीटर है। स्प्लेंडर में आपको ब्लैक एंड व्हाइट मिलेगा और इसमें आपको कलरफुल मीटर मिल जाएगा। स्प्लेंडर में आपको रियल टाइम mileage मिलेगी, इसमें आपको रियल टाइम mileage दोनों में मिल जाएगी। लेकिन ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आपको स्प्लेंडर प्लस में मिलेगी, जिसमें आप कॉल और SMS को देख सकते हैं। Bike चलाते हुए फ़ोन आएगा तो आपको पता चल जाएगा, जबकि TVS Radeon में आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। मोबाइल चार्जिंग की सुविधा दोनों ही बाइकों में मिल जाती है। ट्यूबलेस टायर दोनों ही बाइकों में मिल जाते हैं, लेकिन ज़्यादा चौड़े टायर आपको रेडियन 110 सीसी में मिल जाएंगे। ज़्यादा लंबी सीट आपको मिलेगी TVS Radeon में, जबकि इसमें भी लंबी है लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं है। TVS Radeon में जैसे पीछे का कैरियर हुआ या फिर दाहिनी तरफ या बाईं तरफ आपको बैग टांगने के लिए मिल जाता है, जो कि स्प्लेंडर प्लस में बिल्कुल भी नहीं मिलता। स्प्लेंडर में थोड़े से पतले टायर आपको मिल जाते हैं। तो इतने फीचर्स आपको मिलते हैं। वहीं माइलेज की बात करें तो लगभग 70 के आसपास ही आपको माइलेज मिलेगी। मैंने दोनों ही बाइकों की माइलेज टेस्ट की हुई है और 70 से कुछ 75 हो जाती हैं, कुछ 70 हो जाती हैं। तो मतलब वो जैसे राउंड फिगर में देखा जाए तो आप 70 के आसपास माने, बहुत ज़्यादा बेहतर चलाएंगे तो 70 प्लस भी हो सकता है और बहुत बेकार चलाएंगे तो 70 से कम भी हो सकता है। लेकिन आप 70 की मिला जुला के माइलेज सिटी या हाईवे या फिर रफ राइडिंग मान सकते हैं। मतलब रफ राइडिंग का मतलब अगर आप 100 में चलाओगे तो 70 की उम्मीद आप बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अब इसके अलावा हम कुछ इनके स्पेक्स को कंपेयर कर लेते हैं। तो TVS Radeon में लगाया गया है 109.7 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन, जिसमें आपको 8.8 HP की पावर मिलती है 7350 RPM पर, 8.7 न्यूटन मीटर की टॉर्क मिलती है 4500 RPM पर। 4 गियर इसमें आपको मिल जाते हैं। ब्रेक की बात करें तो आगे 130 mm की ड्रम ब्रेक, पीछे 110 mm की ड्रम ब्रेक मिलती है। डिस्क ब्रेक का भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा। 275 18 का आगे टायर, 3 18 का पीछे टायर आपको मिल जाता है। 18 इंच के एलॉय व्हील आपको मिल जाते हैं। सीट हाइट लगभग 800 mm है TVS Radeon की, ग्राउंड क्लियरेंस 180 mm है, वजन 116 किलोग्राम है, पेट्रोल टैंक 10 लीटर का है और रिजर्व कैपेसिटी है लगभग 1.5 लीटर की। स्प्लेंडर की बात करें तो इसमें 97.2 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन है, जिसमें आपको 7.91 HP की पावर मिलती है 8000 RPM पर, 8.5 न्यूटन मीटर की टॉर्क है 6000 RPM पर, 4 गियर इसमें आपको मिल जाते हैं। 785 mm सीट हाइट है, ग्राउंड क्लियरेंस 165 mm है, वजन 112 किलोग्राम और 9.8 लीटर का पेट्रोल टैंक लगाया गया है। 80/118 का आगे पीछे आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। 130 mm की आगे और पीछे दोनों में ही ड्रम ब्रेक मिल जाती है। तो दोस्तों आपने देखा कि दोनों ही बाइकों की लगभग प्राइस सेम है, माइलेज लगभग सेम है, लेकिन आपको ज़्यादा पावर मिलेगी TVS की रेडियन में, क्योंकि वो 110 सीसी की Bike है और उसमें आपको ज़्यादा पावर कम RPM पर मिल रही है, तो Bike चलाने में आपको ज़्यादा मजा आएगा TVS Radeon. और उसकी सीट हाइट इससे थोड़ी सी ज़्यादा है, लगभग 800 mm है, तो जो शॉर्ट राइडर हैं उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, बहुत ज़्यादा नहीं होगी, मतलब नाम मात्र की हो सकती है जो बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट राइडर हैं। बाकी दोनों ही बाइकों में आपको सीट हाइट सही मिल जाती है। TVS Radeon 6 kilo वजन ज़्यादा है TVS Radeon का, ये 6 किलो वजन इसका कम है और इसमें आपको थोड़ी सी पावर कम मिलेगी। अब आते हैं फाइनल रिजल्ट की तरफ कि भैया खरीदनी कौन सी चाहिए। देखिए रीसेल वैल्यू जो आपको hero की स्प्लेंडर प्लस की मिलेगी वो रीसेल वैल्यू आपको रेडियन की नहीं मिलेगी, ये बिल्कुल सत्य है। इसके अलावा जैसे कुछ स्पेयर पार्ट जैसे कि सिलेंडर किट हो गई या फिर क्रैंक हुआ, ये थोड़े से महंगे आपको मिलेंगे TVS Radeon के। पहले इसकी लगभग 1800 रुपये की ब्लॉक किट आती थी, अब 2800 2900 की आ रही है। तो यहाँ पर थोड़े से स्पेयर पार्ट क्लच प्लेट को छोड़ के और चेन स्पॉकेट लगभग लगभग बराबर रहेगी, तो कुछ चीज़ें इसकी ज़्यादा महंगी रहेंगी, बाकी स्प्लेंडर की कुछ चीज़ें सस्ती रहेंगी। अब यहाँ पर अगर हम बात करें, अगर आपको पावर और पिकअप उतने ही पैसे में आपको पावर पिकअप माइलेज चाहिए तो आप TVS Radeon की तरफ जा सकते हैं। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा दिनों तक चला के बेचना चाहते हैं, आपको रीसेल वैल्यू चाहिए, तो आपको स्प्लेंडर प्लस खरीदनी चाहिए, क्योंकि वो 100 सीसी की Bike है, उतनी ज़्यादा पावर नहीं मिलेगी, ये तो बिल्कुल सत्य है। चलाने का उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा जो आपको रेडियन में आएगा। तो अब आप देख लें कि आपको रीसेल वैल्यू चाहिए, आगे बहुत दिन तक चलाकर बेचना चाहिए, बेचना है, या फिर जैसे कि आप बहुत फेमस Bike खरीदना चाहते हैं जो सबसे ज़्यादा बिकती हो तो आप स्प्लेंडर ले सकते हैं, नहीं तो आप रेडियन, अगर आप जैसे माइलेज, पावर, फीचर्स, लंबी सीट सब चाहते हैं तो आप रेडियन ले सकते हैं। अब यहाँ पर ख़रीदने से पहले आप देख लें कि जैसे आपके नज़दीकी शोरूम पर कितने की मिल रही हैं, हो सकता है प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस हो सकता है। आप प्रॉब्लम के बारे में मैकेनिक से सर्विस सेंटर पर और ज़्यादा जानकारी कर लें, रीसेल वैल्यू देख लें, उसके बाद आप किसी डिसीजन पर पहुंचे कि कौन सी Bike आपको खरीदनी है। अब आप लोग बताएं कि आपको कौन सी Bike खरीदनी है, कौन सी Bike आप खरीदना पसंद करेंगे। दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आए हो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। और आप चाहे स्प्लेंडर खरीदो या फिर रेडियन खरीदो, आप उस पर लगाइए M2R plus premium polish, ये हमारा खुद का है।
और ये M2R shampoo है, जिसको अगर आप लगाएंगे तो जो नॉर्मली आप साबुन निरमा शैम्पू का उपयोग करते हैं उनसे कहीं ज़्यादा बेटर है। और जैसे कच्चा बनियान और गलत कपड़े से धोने के, साफ़ करने के बाद जो स्क्रैच आता है उससे आप बचना चाहते हैं तो ये microfiber cloth आप मंगवाएं, 350 GSM 40 by 40 का, बिल्कुल एकदम बढ़िया प्रीमियम प्रोडक्ट हैं। आप इनको मंगवा सकते हैं, मीशो, फ्लिपकार्ट, अमेजन पर मिल रहे हैं। और अगर आप मीशो पर खरीदेंगे तो आपका ज़्यादा फायदा होगा, ज़्यादा आपको डिस्काउंट मिलेगा दोस्तों। तो नीचे सबका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर खरीद सकते हैं। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए, हमारे इस चैनल पर आने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।